क्या आपने कभी घी खाया है? यदि हाँ, तो आप ये जानकर स्तब्ध हो जाएंगे कि भारत में 70 टू 80 परसेंट हिंदुओं ने जाने अनजाने में आकर अपने पूरे जीवन काल के अंदर अनेकों बार अडल्टरेटेड घी का सेवन किया है, यानी एक ऐसा घी जिसमें गाय का चर्बी होता है। मनगढ़ंत कहानी नहीं बल्कि कठोर सत्य। दुनिया के सबसे धनी, पवित्र एवं प्राचीन मंदिरों में से एक tirupati बालाजी मंदिर में पिछले चार सालों से प्रतिदिन तीन लाख ऐसे लड्डू के प्रसाद बनते थे जिनको गाय के चर्बी वाले घी से बनाया जाता था। और यह अपराध किसी और ने नहीं बल्कि एक ऐसे क्रिश्चियन व्यक्ति ने किया है जिसको आंध्र प्रदेश के हिंदुओं ने वोट देकर सीएम के कुर्सी पर बिठाया था, ये जानते हुए भी कि यह व्यक्ति हिंदू विरोधी है। पर कहानी यहीं पर समाप्त नहीं होता।
जय और पराजय का विचार छोड़ के कर्तव्य पर ध्यान दो, डर अपने आप दूर हो जाएगा।
आज का यह वीडियो आपको विचलित कर सकता है, इसी कारण सावधानी के साथ देखें। आज यदि प्राचीन हिंदू राष्ट्र भारत में कहीं पर हिंदुओं को कोई समस्या है तो उसका निन्यानवे फीसदी मूल कारण देश के नेता हैं। और भी स्पष्ट कहूं तो कुछ गिने चुने राजनीतिक दलों के नेता जो आए दिन हिंदुओं को काटने की बात करते हैं, मंदिरों को तोड़ने की बात करते हैं, दलित वंचित शोषित हिंदुओं को डरा धमका के या धन का लोभ देकर उनका धर्म परिवर्तन करवाते हैं और इलेक्शन आने पर जातिवाद के मुद्दे पर झूठ फैलाकर या शर्ट के ऊपर जनेऊ पहनकर या मंदिर मंदिर खेलकर हिंदू समाज को भ्रमित करने का प्रयास करते हैं। ये कहानी आज का नहीं है बल्कि भारत के आजादी से चला आ रहा है। अंतर केवल इतना है कि पहले इसे छुपाकर किया जाता था और आज इसे खुलेआम किया जाता है। पर आज ये कहानी एक गंभीर मोड़ ले चुका है, इतना गंभीर कि अब सनातन के अस्तित्व पर एक बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा हो चुका है, क्योंकि करोड़ों हिंदू इस परेशानी में जी रहे हैं कि कहीं उनका धर्म भ्रष्ट तो नहीं हो गया। दुनिया के सबसे धनी, पवित्र एवं प्राचीन धर्म स्थलों में से एक है आंध्र प्रदेश का श्री श्री tirupati बालाजी मंदिर, जहां पर प्रतिदिन देश विदेश से लाखों की संख्या में श्रद्धालु भगवान बालाजी का आशीर्वाद लेने आते हैं। इस मंदिर का मुख्य प्रसाद है देसी घी से बनने वाला श्रीवरी लड्डू। मंदिर के अंदर प्रतिदिन तीन लाख लड्डू प्रस्तुत किए जाते हैं और त्योहारों के दिन ये संख्या साढ़े तीन से चार लाख भी पार हो जाता है। प्रति छह महीने में घी का नया टेंडर निकलता है एवं प्रति साल हजारों मीट्रिक टन का घी उपयोग होता है। परंतु अचानक आंध्र प्रदेश के नए मुख्यमंत्री chandrababu naidu ये सनसनीखेज दावा करते हैं कि पिछली सरकार ने जानबूझकर tirupati मंदिर को अपना विश्व प्रसिद्ध श्रीवरी लड्डू बनाने के लिए अडल्टरेटेड घी का सप्लाई किया था, जिस घी में एनिमल फैट यानी जानवरों का चर्बी है। इस दावे के गंभीरता को देखते हुए उस घी के सैंपल्स को गुजरात स्थित नेशनल डेयरी बोर्ड के लैब में जांच के लिए भेजा गया और जब जांच रिपोर्ट आया तब पूरे देश में हाहाकार मच गया।
सब एक दूसरे से पूछने लगे कि क्या आप tirupati गए थे, क्या आपने वहां का लड्डू खाया था? क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट के लैब रिपोर्ट में यह प्रमाणित हो गया कि उस घी में गाय के साथ साथ अनेकों जानवरों का चर्बी, यहां तक कि मछली का तेल भी मौजूद है। और तो और राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा के दिन इसी tirupati बालाजी मंदिर के द्वारा ही एक लाख लड्डू प्रस्तुत करके अयोध्या भेजा गया था। मैंने तो नहीं खाया है, पर कहीं आपने तो नहीं खाया है। 2020 से पूर्व tirupati बालाजी मंदिर में कर्नाटका मिल्क फेडरेशन के द्वारा मैन्युफैक्चर्ड नंदिनी ब्रांड के घी का सप्लाई होता था, पर 2020 के बाद से उस संस्था को और टेंडर नहीं दिया गया, बल्कि उसके जगह पर अन्य कंपनीज को दिया गया था जिन्होंने नंदिनी घी से कम दाम वाला घी सप्लाई किया था। और इसी क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज में ही पूरा षड्यंत्र छुपा है। षड्यंत्र भगवान के नाम पर ढेर सारा धन लूटना। इस षड्यंत्र का मास्टरमाइंड है जगन मोहन रेड्डी, एक क्रिश्चियन एवं आंध्र प्रदेश का एक्स चीफ मिनिस्टर। इसने मंदिर के मैनेजिंग बोर्ड में क्रिश्चियन समाज के लोगों को रखा था। तिरुमाला जाने वाले गवर्नमेंट बस के टिकट के पीछे क्रिश्चियन धर्म अपनाने का एडवर्टाइजमेंट छपवाता था। वक्फ बोर्ड को 330 करोड़, क्रिश्चियन संस्थाओं को 200 करोड़ देता था और हिंदू मंदिरों से टैक्स के आकार में मोटा धन वसूलता था। करोड़ों हिंदुओं का धर्म भ्रष्ट करके ये म्लेच्छ विशाखापट्टनम के रुशिकोंडा में 10 एकड़ के जमीन पर 680 करोड़ खर्चा करके एक पूरे के पूरे पहाड़ को काटकर अपने लिए एक महल बनवा रहा था। ये उन हजारों असुरों में से एक है जो सनातन के आस्था के साथ खिलवाड़ करके रातों रात अमीर बनने का सपना देखता है। भारत में बिकने वाले 90% घी ओरिजिनल घी है ही नहीं, बल्कि पूर्ण रूप से अडल्टरेटेड यानी मिलावटी घी है। इस प्रकार के घी को प्रतिदिन अनेकों लोग खरीदते हैं और इसी घी से ही भारत के अनेकों मंदिरों में प्रसाद बनाया जाता है। इस घी में टॉक्सिक केमिकल्स के साथ साथ पाल्म ऑयल रहता है, गाय, बकरी, भेड़ या सुअर का चर्बी रहता है और तो और फिश ऑयल भी रहता है। एक नॉर्मल ओरिजिनल घी का प्राइस पर केजी हजार या उससे भी अधिक का रहता है, पर यह नकली वाले 300 से 400 पर केजी के प्राइस पर मिलते हैं। इसी कारण बहुत से लोग केवल इन्हें ही खरीदते हैं। केवल नकली घी ही नहीं, नकली दूध, नकली दही, नकली पनीर, नकली चीज भी बाहर बाजार में बहुत ही बड़े स्तर पर बेचे जाते हैं। पंचसखाओं ने bhavishya malika में कहा था कि कलयुग के अंतिम कालखंड में ऐसी ऐसी घटनाएं घटेंगी जिनका कल्पना किसी ने नहीं किया होगा। उन्हीं में से एक भविष्यवाणी में संत गुरु अच्युतानंद जी ने कहा था कि म्लेच्छगण ऐसा षड्यंत्र रचेंगे कि मंदिर में गौ मांस का भोग चढ़ाया जाएगा। अंतर केवल इतना है कि उस भविष्यवाणी में tirupati बालाजी के जगह पुरी के JAGANNATH मंदिर का उल्लेख किया गया है। पर चाहे जो भी हो, कहानी एक ही है। कली का प्रभाव आज हमारे देव स्थलों में भी प्रवेश हो चुका है।
आए दिन सनातनियों पर जानलेवा आक्रमण हो रहे हैं। प्रतिदिन हजारों सनातनियों को बहला फुसला के उनका धर्म परिवर्तन किया जा रहा है। प्रतिदिन सौ से भी अधिक सनातनी बहन बेटियों को लव जिहाद में फंसाया जा रहा है। प्रतिदिन भारत का कोई ना कोई गांव वक्फ बोर्ड का शिकार बनते जा रहा है एवं प्रतिदिन सनातनी अपने ही देश में अपने ही अस्तित्व को बचाने का लड़ाई लड़ रहे हैं। यदि सच में सनातनी जागृत अवस्था में होते तो tirupati बालाजी के प्रति हुए उस घोर अपमान का प्रतिशोध अवश्य लेते, पर प्रतिशोध तो छोड़िए, लोग राजनीति करने में व्यस्त हैं। कब तक, कब तक, आखिर कब तक, कब तक पाप करके भागोगे, कब तक कुकर्म करके बच जाओगे? एक ना एक दिन सब पकड़े जाओगे, क्योंकि संसार का केवल एक ही नियम है, जो जैसा करता है उसे वैसा फल अवश्य मिलता है। क्या आप बता सकते हैं कि दुनिया में सबसे अधिक दूध उत्पादन करने वाला देश कौन है? जल्दी से उत्तर कमेंट कर दीजिए, क्योंकि सही उत्तर देने वालों में से एक का नाम मैं कल के अध्याय में प्रकाशित करूंगा। पिछले अध्याय में मैंने पूछा था कि प्राचीन ओडिया भाषा के सुनिया नामक शब्द का अर्थ क्या है। सही उत्तर है नया साल यानी न्यू ईयर। विजेता है संघमित्र साहू। हमारे परिवार से जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप भी इस परिवार का हिस्सा बने। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब एवं फॉलो करें ताकि सच हर घर तक पहुंच पाए। जय JAGANNATH, जय पंचसखा, जय हिंद।